हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनीता, अनीताज लाइफ हब में आपका स्वागत है। आंवला हम किसी भी रूप में खाएं, आंवला बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आंवले में विटामिन सी और आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। आंवला हमारे आँखों के लिए, बालों के लिए और हमारी स्किन के लिए ये बहुत ही अच्छा होता है। आंवले को हमें किसी ना किसी रूप में डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो आज हम बनाएंगे आंवले की खट्टी मीठी चटनी। इससे न सिर्फ खाने का स्वाद दुगना होता है, बल्कि ये सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो बनाना शुरू करते हैं। आंवले की चटनी बनाने के लिए हमने लिए हैं यहाँ पर आधा किलो आंवला। आंवले को हमने अच्छे से धुल करके साफ़ कर लिया है। आंवले में कोई भी दाग धब्बे नहीं होने चाहिए, क्योंकि इसे हमें लंबे समय तक स्टोर करके रखना है। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें दो गिलास पानी डालकर उबालेंगे। जब पानी उबलने लगे तो आंवले को एक छन्नी में रखकर 10 से 15 मिनट तक स्टीम करने को रख देंगे। आप आंवले को पानी में डालकर उबाल सकते हैं या कुकर में रखकर दो सीटी लगा सकते हैं। हम इस चटनी को लंबे समय तक रखेंगे, इसलिए हम इसे उबालेंगे नहीं, स्टीम करेंगे। अब आंवला सॉफ्ट हो गया है और इसमें क्रैक्स भी पड़ गए हैं और आंवले का कलर भी चेंज हो गया है। तो इसे अब हम नीचे उतार लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब थोड़ा ठंडा हो जाए, पूरी तरह से नहीं, हल्का सा गर्म रहना चाहिए, तब इसके आंवले के बीज को अलग कर देंगे और आंवलों को मैशर की हेल्प से मैश कर लेंगे। आंवले को पूरी तरह मैश नहीं करेंगे, थोड़े आंवलों को साबुत रखेंगे। इस तरह से जब मैश करके बनाएंगे तो चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आंवले को मैश कर लिया है, अब इसे एक साइड में रख देते हैं। अब एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, उसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे, आधा चम्मच सौंफ डालेंगे। सौंफ से चटनी में फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो इसे ज़रूर डालें। उसके बाद डालेंगे एक चौथाई चम्मच Kalonji, जिसे हम मंगरेल भी बोलते हैं। इन सबको हल्का सा भून लेंगे और मैश किए हुए आंवला डाल देंगे। आंवले को मैश करने के बाद अगर हम नापेंगे तो ये डेढ़ कप आंवला है। तो इस आंवले को डाल करके हम थोड़ी देर भूनेंगे। उसके बाद गुड़ डाल देंगे। गुड़ को छोटे-छोटे पीसेस करके डालेंगे ताकि जल्दी से और अच्छे से मेल्ट हो जाए। यहाँ पर हमने जितना आंवला लिया है उतना ही गुड़ भी लिया है। डेढ़ कप आंवला मैश करके लिया है और डेढ़ कप ही गुड़ डाला है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे और धीमी आंच पर मेल्ट होने तक पकाएंगे। यहाँ पर आप गुड़ की जगह पर चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन गुड़ ज़्यादा हेल्दी होता है तो आप गुड़ डालें। और अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। इस चटनी को बनाने के लिए आपको ख़ास बात का ध्यान रखना है कि इस चटनी बनाने के लिए ना तो हमें एल्युमिनियम का बर्तन यूज करना है, ना ही लोहे का बर्तन यूज करना है और ना ही हमें पीतल का बर्तन यूज करना है। आप इसे स्टील के बर्तन में या तो नॉन स्टिक की कढ़ाई में इस चटनी को बनाएं, क्योंकि एल्युमिनियम, पीतल या लोहे के रिएक्शन से जो इसका टेस्ट है वो पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। गुड़ मेल्ट होने तक लगातार चलाते हुए इसे पकाएंगे। गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो गया है तो अब हम इसमें मसाले मिला देंगे। सबसे पहले आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। टेस्ट को बढ़ाने के लिए आधा चम्मच Garam masala डालेंगे, आधा चम्मच सौंठ पाउडर, तीखापन के लिए आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद को और बढ़ाने के लिए एक चौथाई चम्मच काला नमक और स्वाद के अनुसार सफ़ेद नमक डालेंगे और छः सात काली मिर्च को कूट करके डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब मसालों को लो फ्लेम पर चलाते हुए पकाएँगे। तीन से चार मिनट लगेंगे मसाले को पकने में। धीमी आंच पर ही पकाना है इसको, तेज़ आंच नहीं करना है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे।
इस चटनी को आप ब्रेड पराठे रोटी के साथ खा सकते हैं या एक चम्मच ऐसे भी खा सकते हैं। ठंड में ये बहुत लाभदायक होता है। चटनी को बहुत गाढ़ा नहीं करना है, इसमें थोड़ा सा रस रहना चाहिए, तभी फ्लेम को बंद कर दें। बहुत ज़्यादा चटनी को सूखा नहीं करना है, नहीं तो चटनी ठंडी होने पर हार्ड हो जाएगी। चटनी अभी पतली ही लग रही है, लेकिन जब यह ठंडा हो जाएगा तो गाढ़ी हो जाएगी। तो इसे हम हम गैस से उतार लेंगे और ठंडा करने के लिए रख देंगे। जब ठंडा हो जाए तो एक साफ़ सुथरे सूखे कांच के जार में भरकर रख देंगे। इसे पीतल, तांबा या एल्युमिनियम के बर्तन में नहीं रखेंगे, नहीं तो ये चटनी ख़राब हो जाएगी। जब भी चटनी निकालें तो किसी साफ़ सुथरे सूखे चम्मच से निकालें तो ये चटनी लंबे समय तक ख़राब नहीं होगी।
इस चटनी को आप फ्रिज में रखकर कई महीनों तक खा सकते हैं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।